नमस्कार दर्शकों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। जापान ने किया मून मिशन की उत्पत्ति के बारे में जुटाएगा जानकारी। जापान की अंतरिक्ष एजेंसी को पिछले महीने एक हफ्ते में तीन बार अपना यह मिशन टालना पड़ा था। इसके पीछे का कारण खराब मौसम था। बार बार खराब मौसम के चलते जापान को मून मिशन की तारीख को बदलना पड़ा, लेकिन आखिरकार जापान ऐसा करने में सफल रहा। भारत के चंद्रयान तीन की सफलता के बाद अन्य देश भी अब चाँद पर पहुँचने के लिए इसरो की राह पर है। अब चाँद पर जाने के लिए जापान ने कदम बढ़ा लिया है। आज सुबह जापान की अंतरिक्ष एजेंसी जापान एक्सप्लोरेशन एजेंसी जक्शा ने अपना मून मिशन मून किया। तनेगाशिमा अंतरिक्ष केंद्र से एचआईआईए रॉकेट के जरिए यह लॉन्चिंग की गई। जापानी अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा लॉन्च किया जाने वाले मून मिशन एक लैंडर को ले जाएगा, जिसके चार से छह महीने में चंद्रमा की सतह पर पहुँचने की उम्मीद है। वहीं भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने स्मार्ट लैंडर इन्वेस्टिगेटिंग इन्वेस्टिगेटिंग के सफल लॉन्च पर जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी जेएक्सए को गुरुवार को बधाई दी। जक्शा ने बताया कि लॉन्च के करीब 13 मिनट बाद रॉकेट ने एक्सरे इमेजिंग और स्पेक्ट्रोस्कोपी मिशन एक्सआरआईएसएम नामक एक उपग्रह को पृथ्वी की कक्षा में स्थापित किया, जो आकाशगंगाओं के बीच स्थित चीजों की गति और संरचना को मापेगा। प्लाज्मा का उपयोग विभिन्न तरीकों से किया जा सकता है, जिसमें घावों को ठीक करना, कंप्यूटर चिप्स बनाना, पर्यावरण को साफ करना शामिल है। जापान ने अपने इस मून मिशन पर ब्रह्मांड के निर्माण की जाँच के लिए डिजाइन किया है। इसमें एक एक्सरे इमेजिंग उपग्रह भी होगा। मून स्नाइपर में हाई टेक्नोलॉजी के कैमरे लगे हुए हैं, जो चाँद को समझने के लिए काम करेगा। स्लिम चंद्रमा की जाँच के लिए स्मार्ट लैंडर एक बहुत छोटा अंतरिक्ष यान है, जिसका वजन लगभग 200 किलोग्राम है। इसकी तुलना में चंद्रयान तीन लैंडर मॉड्यूल लगभग 1750 किलोग्राम था। एसएलआईएम का मुख्य उद्देश्य चुनी गई साइट के 100 मीटर के भीतर सटीक लैंडिंग का प्रदर्शन करना है। जापान ने रॉकेट के जरिए दो अंतरिक्ष यान लॉन्च किए गए हैं। पहला एक एक्स रे टेलीस्कोप और दूसरा एक हल्का चंद्रमा लैंडर है। यह टेलीस्कोप सुबह आठ बजकर छप्पन मिनट पर अलग हो गया और चंद्रमा लैंडर नौ बजकर उनतीस मिनट पर अलग हुआ। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो कृपया इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।